हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि देव दिवाली कब और कैसे मनाई जाती है। तो देखिए, जैसे कार्तिक मास के अमावस्या तिथि को मनुष्य दिवाली मनाते हैं, उसी तरह से कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को देव दिवाली मनाते हैं। कहा जाता है कि सभी देवी देवता इस दिन दिवाली मनाते हैं, इसलिए इसको देव दिवाली के रूप में मनाया जाता है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि देव दिवाली हम कैसे मनाएं, देव दिवाली की पूजा हम कैसे करें और इस वर्ष देव दिवाली कब मनाई जाएगी, क्योंकि इस वर्ष कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण पड़ रहा है। तो चंद्र ग्रहण की वजह से हम देव दिवाली कब मनाएंगे, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दिवाली मनाते हैं, सभी देवी देवता इस दिन दिवाली मनाते हैं, तो इसलिए इस दिन को देव दिवाली के रूप में मनाया जाता है। देव दिवाली का पूजन आप अपने मंदिर में ही कर सकते हैं, क्योंकि हमारे घर का जो मंदिर होता है ना, इसमें सभी देवी देवता विराजमान होते हैं, इसलिए देव दिवाली का पूजन आप अपने मंदिर में ही कर सकते हैं। आप चाहे तो अलग से चौकी बिछाकर आप सभी देवी देवताओं को विराजमान करें और फिर आप देव दिवाली मनाएं, या आप अपने घर के मंदिर में ही बहुत अच्छे से पहले हम मंदिर को साफ कर लेंगे, उसके बाद शुद्धिकरण करेंगे, यानी जल के छींटे लगाएंगे। फिर देखिए, हम सभी देवी देवताओं को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर हमें भगवान विष्णु का पूजन जरूर करना होता है, क्योंकि पूरा कार्तिक का महीना भगवान विष्णु को समर्पित होता है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले फिर हम सभी को वस्त्र स्वरूप हमने कलावा समर्पित कर दिया है। इसके बाद हम गणेश जी को, लक्ष्मी माता को, दुर्गा माता को, शिव शंकर भगवान को, लड्डू गोपाल जी को, श्री रामचंद्र जी को, लक्ष्मण जी को, सीता जी को, हनुमान जी को, यानी कि जो भी देवी देवता आपके मंदिर में विराजमान हैं उनको सभी को हम तिलक करेंगे। उसके बाद हम दीपक जलाएंगे। दियों का त्योहार होता है दिवाली, तो दिवाली पर बहुत सारे दीपक जलाए जाते हैं। तो हम मनुष्य जब दिवाली मनाते हैं तब जितने दीपक जलाते हैं उससे भी ज्यादा दीपक हमें देव दिवाली के समय मनाने चाहिए। तो आप अपने पूरे मंदिर को दीपक से सजाएं, साथ ही अपने घर में भी आप दीपक जरूर जलाएं। दीपक जलाने के बाद हम फूलों से अपने मंदिर को सजाएंगे, सभी देवी देवताओं को फूल समर्पित करेंगे। इसके बाद हम भगवान विष्णु के सभी स्वरूप लड्डू गोपाल जी, श्री रामचंद्र जी, सभी को हम तुलसी समर्पित करेंगे। और देखिए, सभी देव देवताओं को हम ऋतुफल समर्पित करेंगे भोग के रूप में। तो जो भी ऋतुफल हो आप वो समर्पित करें, जो भी मिठाई हो आप वो मिठाई भोग के रूप में समर्पित करें, जल समर्पित करेंगे। आप चाहें तो आप लड्डू, हलवा, पूरी बना सकते हैं। इसके साथ ही देखिए, हम पूर्णिमा की कथा सुनेंगे, तो हाथ में तिल और फूल लेकर हम यहाँ पर पूर्णिमा की कथा सुनेंगे। कथा सुनने के बाद जो फूल और तिल लिए हैं वो हम जो जल का लोटा हमने लिया है उसमें डाल देंगे, जल के लोटे में समर्पित करेंगे। और पूर्णिमा का दिन है तो जो जल का लोटा है वो हम चंद्रमा देवता को पूजा के बाद अर्घ दे देंगे, तो चंद्रमा देवता को हम ये जल समर्पित कर देंगे। इसके बाद देखिए, कथा सुनने के बाद फिर हमें आरती करनी है। तो जो दिए आपने जलाए हैं उन दियों से आप आरती कर सकते हैं, या आप अलग से कपूर आरती भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम कपूर आरती करेंगे। यहाँ पर देखिए, आप ओम जय जगदीश हरे की आरती करें, लक्ष्मी जी की आरती करें, क्योंकि दिवाली पर लक्ष्मी पूजन जरूर किया जाता है, तो आप लक्ष्मी जी की आरती भी कर सकते हैं। आरती करने के बाद हम हाथ जोड़कर पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे। इस तरह से हमें देव दिवाली की पूजा करनी है। देखिए, देव दिवाली के दिन हमें ये पूजन शाम के समय करना है। तो शाम के समय सूर्यास्त के बाद हम ये पूजन करेंगे और घर में बहुत सारे दिए हम जलाएंगे। तो आप घर के बाहर, घर की छत पर, अंदर पर सभी जगह दिए जलाएं और जो जल का लोटा है वो हम चंद्रमा देवता को अर्घ दे देंगे, क्योंकि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा को अर्घ देने का बहुत महत्व होता है। तो आप ये जो लोटा है जल का, ये चंद्रमा को ही अर्घ दें। इसके बाद देखिए हमें कहाँ कहाँ दिए जलाने हैं। तो देखिए घर में हमें अपनी तुलसी जी के सामने दिया जरूर जलाना है। जो भी आपके घर में देव वृक्ष हैं, जैसे केले का पेड़ है, आंवले का पेड़ है, तो उनके नीचे आपको दिया जरूर जलाना है। इसके साथ ही देखिए आप अपने घर के दरवाजे के दोनों तरफ दिए जरूर जलाएं, घर में रोशनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए घर के दरवाजे के दोनों तरफ हमें दिए जलाने हैं। और देखिए अगर आप कार्तिक स्नान करते हैं और आपने पथवारी बनाई है तो पथवारी में भी आप दिया जरूर जलाएं और आप अपनी छत पर भी दिए जरूर जलाएं। इस दिन आकाश दीपदान इस दिन जरूर करें, यानी खुले आकाश के नीचे दिए भी आप जरूर जलाएं। और साथ ही देखिए मंदिर में भी इस दिन आप जरूर दिए जला के आएं। आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर है उसमें भी आप इस दिन जरूर दीपदान करके आएं, क्योंकि ये देवों की दिवाली होती है, इस दिन दीपदान का बहुत अधिक महत्व होता है। और अब हम बात कर लेते हैं कि देव दिवाली यानी कि कार्तिक पूर्णिमा किस दिन मनाई जाएगी। तो देखिए इस वर्ष यानी 2022 में कार्तिक पूर्णिमा 7 नवंबर के दिन मनाई जाएगी, क्योंकि 8 नवंबर को पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण है, इसलिए हम कार्तिक पूर्णिमा 7 नवंबर को ही मनाएंगे। तो 7 नवंबर को ही आपको देव दिवाली मनानी है और 7 नवंबर को ही हम पूर्णिमा का व्रत करेंगे। तो 7 नवंबर के दिन शाम के समय हमें देव दिवाली का पूजन करना है, घर में दीपक जलाने हैं और भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी के साथ साथ सभी देवी देवताओं का पूजन करना है। फ्रेंड्स, देव दिवाली की ये छोटी सी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।